हेलो दोस्तों मेरे चैनल सुक्समरदी उपाई में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत हैं जैसा कि कातक का महीना चल रहा है कातक का महीना भहुती शुम महीना माना जाता है ये जो महीना होता है इसमें भगवान विश्नु को भहुती प्रिय होता है और इस महीने में तुलसा जी की पूजा का विशेज मैथ है जो कोई भी तुलसा जी की पूजा करता है उसकी सारी दरिद्धा खतम हो जाती है उसको पुन्य की प्राप्ती होती है जो लोग भ्रह्माहूरत में इस नानादी करते हैं उनको बहुत ही जादा पुन्य की प्राप से हमारे घर में पवितरता आती है और मा लक्षमी का वास बना रहता है दोस्तो जो तुलसी का पत्ता होता है तुलसी के पत्ते के ऐसे ऐसे चमतकारी उपाए हैं जो आपको कातक मास में जरूर करने चाहिए कहते हैं कि जिस घर में तुलसी रहती है वहाँ पर कभी भी नगरा कुछ ऐसे ऐसे में चमतकारी उपाय बताऊंगी जो आप कातक के महीने में जरूर करने चाहिए जिससे आपको धन की और जो कोई भी परिसानिया है वो सारी खतम हो जाएंगी कातक के महीने में तुलसा जी के ब्रक्ष में आप सालिग राम जी को रखकर उनकी पूजा करें दोस्तो यह अंदकार का कातिक महीना होता है अगर इसमें दीप उत्सब मनाया जाता है तो बहुत ही जल्दी हमें मालक्षमी की किरपा आवस से ही मिलती है तो आज मैं आपको छोटे छोटे ऐसे उपाय जरूर बताऊंगी जिससे आपको बहुत ही धन्सम्प्रदा बनी और आपके घर में हमेसा मालक्षमी का निवास रहेगा जैसे की तुलसा जी के पत्ते आगर आप बहुत परिसान है बिमारिया चूट बिमारिया आती रहती है परिसानी करती रहती है धन की कमी हो रही है नौगरी पैसा सब बंध हो गया है दुकान चलना बंध हो गया है तो उसे आपने काम बाले स्थान पा जो आपका काम नहीं चल रहा है दुकान पर छिलक दीजिए, घर में छिलक दीजिए, उससे आपके घर में सुक्समर्द दिया जाएगी, मा लक्षमी का निवास आपके घर में हो जाएगा, अगर आपके घर में तुलसा जी नहीं है, कातक के महीने में अगर आप तुलसा जी लाना चाह रहे हैं, तो बहुत पार का सुब्धिन देखकर या फिर दीपावली के दिन ही आप इसे लेकर आएं पौधे को बहुती सुमाना जाता है और मा लक्षमी कहते हैं कि जब हम ये पौधा लेकर अपने घर में आते हैं तो सीधे ही मा लक्षमी हमारे घर में प्रवेज कर जाती हैं तो दोस्तों विश्णु भगवान को चड़ाना चाहिए जिससे विश्णु भगवान मा लक्षमी की किरपा आप पर बनी रहें आपको क्या करना है जब आप जो पत्र चड़ाएंगे तो आपको हमेशा उनके सिर पर ही चड़ाना है क्योंकि विश्णु भगवान जी को हमेशा उनके सि पूजा करिए विशेश महत वो चल रहा है कातिक महीने का तो आपको विशेशफल की प्राप्ती होगी अगर आप बहुत ज़द परिशान है बहुत घर में उन्नती नहीं हो रही है तो क्या करिए आप रसोई जो ऐसी चीज होती है जहां हमारे अनपूर्ण नगवास होता है क चाहिए इससे मानपूर्णा की किरपा हमारे रसोई में बनी रहती है जितनी भी हमारी रसोई में नेगेटिविटी होती है किसी की बुरी सक्तिया होती है किसी की बुरी नजर होती है वो सारी खतम हो जाती है तो दस या ग्यारे पत्ते आप अपनी रसोई में ले और आप यह नहीं कि आप यूज ना करें अगर आपको जिसे भोग परशाद भगवान जी को देना है हर भोग में आपको तुलसा जी के दल जरूर डालने चाहिए जो लोग तुलसा जी के दल डले हुए खाना खाते हैं उन्हें कभी भी कोई बिमारी का बहनी रहता है उसमें हमेशा उन घर में मा लक्षमी का निवास बना रहता है तो जब भी आप भोग लगाएं तुलसा जी के दल डाल कर लगाएं और वो तुलसा जी का जो खाना होता है सारा जो आपने भोग लगाया है वो सारे खाने में मिक्स कर दें और फिर परशाद के रोप में सभी को खाना चाहि परस में भी दो चार पत्ते होने चाहिए इससे जो होती है वो चुम्बक की तरह धन खीचता है जो मा लक्षमी का निवास तुलसा जी की जड़ों में होता है जिससे हमारे घर में अपार धन्ने की प्राप्ति होती है जो लोग तुलसा जी में रोज दिय जलाते हैं रोज पूजा पाट करते हैं तुलसा जी की उसके घर में कभी भी नेगेटिविटी नहीं आती है दोस्तों उसके घर में हमेशा धन की बरसात रहती है हमेशा आपको क्या करना है गुरुवार के दिन आपको कच्चा दूद जर कि मंजरी हटाते रहें उनकी मंजरी आपको सनीवार को हटानी चाहिए कहते हैं कि सनीवार को मंजरी हटा के गुरुवार को उन मंजरीयों की माला बना कर भवान विश्णु को अरपित कर देनी चाहिए ऐसा करने से हमारे घर में सुक्समरदी बनी रहती है मा लक्षमी कर ले लिजे लाल कपड़े में बांद कर किसी सुब समय पर किसी अच्छे दिन में जैसे कि अब दीपावली आ रही है अगर आप इस टैम पर करते हैं तो और भी विशेश फलके प्राप्ती होती है तो पांच तुलसा जी की मंजरी ले लिजे लाल कपड़े में बांद कर अपन इनकी जड़ों में इनकी जड़ों में भी विसेश फल होता है हमें अगर हम इनकी जड़ को भी प्रियोग करते हैं तो इनकी जड़ से विविन विविन हमारी परिसानिया समाप्त हो जाती हैं अगर मैं बताने चली तो बहुत ही जब दा लंबी हो जाएगी वीडियो तो जाल लिजे कि तुलसा जी में हमेशा आपको कार्थिक महीने में भजन कीरतन करते हैं तुलसा जी के जैसे कि मैं कहानी सुनाती हूँ आपको जिसे एक बुढियम आई थी रोज कार्थिक में पूजा करती थी और तुलसा माता सतकी धाता मैं बिल्ला सीचु तेरा तू करनिस्तारा किरिशन जी आए बोले तुल्षा माता क्यों सूख रही हो तुल्षा माता बोले एक बुढ़िया माई आती जो इतना कहा कर जाती मैं सब कुछ दे दूगी किरिशन जी बोले तु चिंता मत कर मैं दूगा एक दिन क्या हुआ बुडिया माई बर गई का तक कही महीना था सब कोई उठाने लगे इतनी भारी हो गई कि उसी से उठे ही नहीं तो भगवान बुड़े भ्रामर का रूप धारन करके आये बोले इतनी भीड क्यों लगा रखी है सब कोई कहने लगे बुड़ियमाई थी पापनी थी किसी से नहीं उठती भगवान ने कहा मुझे वे अपनी मन की निकालन दो उन्होंने कहा मन की निकाल लो भगवान ने बुड़ियमाई के कान में कहा बुड़ियमाई तु बिल्ला सीचे मेरा मैं करूनिस तारा तेरा पितामबर की दोती ले, मीटा-मीटा ग्रास ले, वैखुंट का वास ले, चटके की चाल ले, पटके की मौत ले, चंदन का काट ले, जहलर की जनकाल ले, साई का राज ले, दालभात का जीवन ले, कृष्ण का कांधा ले, तनी बाद सुनते ही बढ़ी हमाई हलकी हो गई, भ बहुती पवित्रमानी जाती है, कहानी सुनने का, कहने का बहुती ज़्यादा महत्व है, और जो इस में एक महत्तम पढ़ता है, कहानिया करता है, तुलसा जी की उसे विशेश फल्की प्राप्ती होती है, दोस्तों, तो मैंने अपने कातक की बहुत सारी वीडियो डाली है, महात्तम की अगर आप सुनना चाहें तो सुन सकते हैं जरूरी नहीं है कि आप मैंने कहा तो सुने ही आपको मन है आप सुन सकते हैं तो इस तरह से कातक का नहाना भी बहुत ही शुम माना जाता है जो कोई भी भ्रम मौरत को कि ये सारे जो तोहार आते हैं वो सारे तोहार इसी म भगवान की किरपा आपके घर पर बनी रहे आपके घर में हद सदेव मा लक्षिमी का वास रहे वीडियो पर गी लगी तो लाइक सस्क्राइब जरूर करें कमेंड में जय मातुलसी जरूर लिखेगा दोस्तों जय मातुलसी